असलाम अलेकुम है सेम गोटपाम हैतराबाद चनल आज हमें देखें भई ताडबन बिस्मिल्ला होटल के पास में देखें यहने खाजापाड़ी लेड जंक्शन भाई का एक्जर्ड लोकेशन हैंगा और यहां पर आपको देखें उस्मानाबादी की बकरी रहने वाली है का परेंगे और भाई से बाद भी करेंगे अलेकुम है अध्याद लोकेशन अपना खाजापाड़ी लेड जंक्शन के पास आ रहा और अभी आपके पास उस्मानाबादी की बकरी आरी बड़े फ्रेम में और अच्छे बड़े लंगर में देखें साइज अच्छा है इसका औ और दोनों तरफ शेभगाए और दोनों तरह से मतारो अच्छी क annoy you say अच्छी हेवी बखरी है और इसके साथ में कितने बच्छे होगए रूभी रिषेंटि चालुताइब अहों अब हम घड़ितन चालुता shut đis कराएंगे तो हो जाएंगा शायर क्योंकि नरा में थान इसका नरा में थान और रिसेड़ी बन वास है यह बच्छे दालने के बाउट अगर वेट के इसाब से देखने हैं तो क्या वेट आ सकता बकरी का अंताजा है इस से पैंटीस आएंगा वेराम से पैंटीस की अबाव हो दिसके प्रूफ यानि दूद वखर राई बचा पिमेले ना साथ में हां फीमेले साथ में दस दिन की यह बता रहा हैं बीडिय ओवर दोनों थना इसके यानि या इक जो डूद विआ रहा वो भी थन नराम में ना इसका जिअ करेंट करेंगा चालो हो जएगा चोड़ यानि कि इन्शालला देखे खाली बकरी के साब में अगर आप चलींगे तो माशला सब बुड़े ताने की बकरी है साइज बहुत अच्छा है देखे इसका पारवगरा भी मजबूत है देखे और एक जो आचल इसका यह रुक्यवा है यह जो आचल रुक्यवा है वागर ट्र बता रहा हुँ सामें से आएगे तर अब कुछी समझ यहांगी अगर एक थन में से दूद कितना आ रहा इसके अंदर अच्छा रहा है अगर दोनों थना चालों एक हैते तो बकरी किते यानिके दूद पे थी एक लिटर या आदा लिटर दिड़ एक लिटर के उपर यह आत है यह इस तरह से भूष्टर आपके सामय बताओगहं और जितना आपना चैनल को लाइक करें शेर कीजी स्ब्सक्राइब करें डेली आप्ले लेंगे चनल बंबने रहें चैनल पंतर खरें कर दो